हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Washing soda एंड इसके property के बारे में एंड इसके Uses के बारे में और लास्ट में इससे हम MCQ भी डिस्कस करेंगे। तो बने रहें इस वीडियो में, मैं आपको एक एक टॉपिक, एक एक वर्ड आपको क्लियरली समझ समझाने का कोशिश करूंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके chemical name and chemical formula पे डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ से कन्फ्यूजन ज़्यादा होता है, तो पहले वो डिस्कस करते हैं। Washing soda जनरली लोग सोडियम कार्बोनेट मार के ही छोड़ देते हैं, जो कि वो गलत है। Washing soda में टेन एच मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर देना पड़ता है, तो इसलिए ये फार्मूला आपको ध्यान रखना है, N A two C O three dot ten H two O, ये केमिकल फार्मूला है, ये आपको ध्यान रखने हैं। अब इसका केमिकल नेम क्या बनेगा, सोडियम कार्बोनेट तो आपको देना ही है, यहाँ तक में आप सोडियम कार्बोनेट बोलोगे, और टेन एच टू ओ को कैसे बोलना है देखिए, टेन को बोला जाता है डेका और वाटर को बोलेंगे हाइड्रेट, यानी क्या बन गया इसका chemical name, sodium carbonate decahydrate. ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, इसका केमिकल नेम ये हुआ। अब आगे प्रिपरेशन देखते हैं। सोडियम, तो प्रिपरेशन में क्या होगा, sodium carbonate is manufactured by the thermal decomposition of baking soda by the Solvay process. मतलब ये हुआ कि आप N A H C O three आप बनाने सीख चुके होंगे, पिछले वीडियो में मैंने आपको सिखाया है। N A H C O three आपका जो यहाँ पे है, इसी को जब आप हाईली मतलब हाईली टेम्परेचर पे जब हीट करोगे तो क्या होगा कि N A two C O three और वाटर और सी ओ टू बन जाएगा, जो कि सोडियम बाइकार्बोनेट के प्रॉपर्टीज़ में भी आप देखे थे, जब स्ट्रांगली हीट करते कराते हैं तो सोडियम कार्बोनेट और वाटर और सी ओ टू बनता है। अब यहाँ से इस सी ओ टू को क्या करते हैं, अच्छा एक मिनट यहाँ पे ध्यान दें कि यहाँ पे एक्चुअली में इस स्टेट को क्या बोला जाता है वो भी आपको समझना है। ये जो सोडियम कार्बोनेट है इसमें वाटर नहीं है, ये एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट है या ड्राई ऑफ सोडियम कार्बोनेट है। यानी ध्यान से सुने, ये जो सोडियम कार्बोनेट है ऑब्टेन हुआ है ये ड्राई फॉर्म में है, और इस ड्राई केस, ये dry form of sodium carbonate को ही हम सोडा ऐश बोलते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये इसका नेम माना जाएगा, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। सोडा ऐश इसको बोला जाता है या फिर इसको एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट भी बोला जाता है, ये ध्यान रखना है आपको। ठीक है, अब आगे देखिए, अब इसी में क्या किया जाता है, इसी में आपको क्या किया जाएगा ना, अब जो ये सोडा ऐश बचा था, बना था, washing soda is obtained by rehydration of anhydrous sodium carbonate. यानी कहने का मतलब ये हुआ कि जब आप baking soda को स्ट्रांगली हीट किए तो सोडा ऐश या एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट बना। अब ये जो N A two C O three जो आपको बना है इसी में रिहाइड्रेशन करते हैं। ठीक है, रिहाइड्रेशन मतलब ये हुआ कि अगेन में इसमें ten molecules of water add कराते हैं, तो अब जाए जो बन जाएगा क्या बनेगा, N A two C O three dot ten H two O बन जाएगा। यही तो है Washing soda. ठीक है, यही तो है Washing soda. यानी आपको दो रिएक्शन यहाँ पे याद रखने हैं। क्या, तो पहला तो baking soda को आपने हीट करवाया तो सोडियम कार्बोनेट बन गया। अब इसी में क्या करेंगे, ten molecules of water add करा देंगे तो आपको Washing soda बन जाएगा। बस इतना ध्यान रखना है।
तो कहने का मतलब ये हुआ कि आपको ये washing soda कैसे बनता है या आपको पता चल गया होगा। अब इसके प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले क्रिस्टलाइन सॉलिड है, ये मैं आपको दिखाता हूँ, इसका फिगर आपको बढ़िया से समझ में आ जाएगा। ये देखिए baking soda यानी सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, ये देखिए यही है बेकिंग washing soda, सॉरी गलती हो गया, baking soda नहीं washing soda. तो ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है, एक्चुअली में ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है, वाइट पाउडर के फॉर्म में है। जैसे कि एक्चुअली में baking soda भी इसी, इसी फॉर्म में था, ठीक है, तो इसी टाइप का वाइट रहता है baking soda भी और washing soda भी इसी फॉर्म में आप देख सकते हैं। तो ये आपको पता चल गया क्रिस्टलाइन सॉलिड फॉर्म में रहता है। दूसरा ये प्रॉपर्टी है सॉलिड, सॉल्युबल इन वाटर, यानी ये वाटर से सॉल्युबल है। और थर्ड प्रॉपर्टी देखिए, solution of a washing soda in water is alkaline. तो अगर ये, अगर ये washing soda है तो washing soda को जब आप वाटर में ऐड करते हैं तो ये अल्कलाइन इन नेचर का हो जाता है, बेसिक इन नेचर का हो जाता है। अब आप बताइए जो बेसिक सब्सटेंस होगा, जो बेसिक इन नेचर का होगा, तो वो रेड लिटमस को किस में चेंज करेगा, ब्लू लिटमस में चेंज करेगा। ये आपको ध्यान रखना है। अब आगे देखिए इसकी property, it has cleansing property, very good. ये जो है क्लींसिंग प्रॉपर्टी शो करता है, यानी ये वॉशिंग करने का काम करता है, वॉशिंग प्रॉपर्टी रखता है ये। तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि इसके नाम में ही छुपा हुआ है वॉशिंग, तो ये बात है। अब इसके देखिए यूजेज देखते हैं। यूजेज, फर्स्ट यूजेज देखिए, it is used in removing the permanent hardness of water. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये यूजेज है इसका, आपको ध्यान रखिए। ये, ये यहाँ से तो क्वेश्चन आ ही जाते हैं। तो एक्चुअली में परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर, यानी हार्डनेस ऑफ, अगर वाटर है तो वाटर में जो है हार्डनेस रहता है, जो आगे आपको पढ़ने में कैल्शियम या मैग्नीशियम का जो सॉल्ट उसमें प्रेजेंट रहेगा, जिस, जिस वाटर में वो वाटर जो हार्ड वाटर रहता है, ठीक है, सॉफ्ट वाटर नहीं, ड्रिंकिंग वाटर नहीं, हार्ड वाटर। तो हार्ड वाटर में उसके हार्डनेस को रिमूव करने के लिए हम washing soda ka use करते हैं, ये आपको समझना है। अब देखिए नेक्स्ट देखिए uses, it is used the making of detergent यानी सोप। ये भी आपको ध्यान रखना है, डिटर्जेंट सोप में। अब ये याद कैसे रहेगा, तो वॉशिंग, वॉशिंग करने का काम इसका किसका रहेगा, washing soda का ही रहेगा। तो इसीलिए आपको ये याद रख लेना है इस तरह से कि जब ये वॉशिंग करने का इसका प्रॉपर्टी ही है तो क्यों ना इसको सोप में भी बनाने में और डिटर्जेंट बनाने में कर लिया जाए, तो इस तरह से आपको याद रहेगा। नेक्स्ट यूज देखिए, it is used making of sodium compound such as borax. Borax का सबसे पहले तो फार्मूला याद रख लीजिए, ये भी क्वेश्चन आपसे यहाँ से वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कितना है इसमें, तो ten molecules of water of crystallization है, यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो बोरेक्स, अब ये सोडियम का कोई भी कंपाउंड बनाने में हम किसका यूज कर रहे हैं, washing soda का। जैसे फॉर एग्जांपल सोडियम का compound N A two B four O seven dot ten H two O, ये बोरेक्स का फार्मूला है जो कि सोडियम का कंपाउंड है। तो कह सकते हैं कि बोरेक्स बनाने में हम washing soda ka use करते हैं।
अब आगे देखिए, यहाँ से MCQ लगाएंगे। MCQ में फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the chemical name of washing soda. तो मैं शुरू में ही बताया देखिए N A two C O C O three रहता है, इसमें dot ten H two O भी रहता है। तो मतलब ये हुआ कि सोडियम कार्बोनेट बोलेंगे बट इस टेन को बोलेंगे डेका और वाटर को बोलेंगे हाइड्रेट, यानी क्या बोलेंगे, सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट, यानी फर्स्ट में ही है तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, soda ash chemical formula is, यानी सोडा ऐश का केमिकल फार्मूला क्या होगा। अब सोडा ऐश कहते किसको हैं, तो एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट को। तो ऑफकोर्स कि इसमें वाटर नहीं रहेगा, सिर्फ सोडियम कार्बोनेट रहेगा, तो आंसर वन हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is used in the manufacture of borax, यानी बोरैक्स जो है सोडियम कंपाउंड है। अब इसको बनाने में अभी मैंने अभी पढ़ा, आप यूजेज में पढ़ा किसका यूजेज, washing soda का यूज करते हैं, किसको बनाने में, बोरैक्स बनाने में, तो आंसर हो जाएगा सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, fourth number question, chemical formula of washing soda is, यानी washing soda का केमिकल फार्मूला क्या होगा। देखिए वन नंबर आपको पता ही चल रहा होगा, N A two C three ten H two O, तो आंसर वन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, washing soda is, तो हाइड्रेटेड सोडियम कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर कैल्शियम कार्बोनेट या फिर सोडियम क्लोराइड। तो ऑफकोर्स कि आपको पता चल गया होगा कि इसमें सोडियम कार्बोनेट में तो टेन एच टू ओ भी रहते हैं, तो हाइड्रेटेड रहता है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा कि हाइड्रेटेड सोडियम कार्बोनेट यहाँ पे आंसर हो जाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है, which of the following is used in, यहाँ पे ये क्वेश्चन देखिए, which of the following is used in removing the permanent of hardness, first number answer होगा। बट यहाँ पे यही आंसर करके आपको आगे नहीं बढ़ने हैं, क्योंकि आपको यहाँ पे ऑल ऑफ these भी है, तो आपको सोचने पड़ेंगे कि कहीं आगे भी ऑप्शन तो सही नहीं है। तो क्लींसिंग property रखता है तो क्लींसिंग ऑफ क्लॉथेज में भी यूज होता है, ये भी सही है। मैन्युफैक्चर ऑफ बोरैक्स में भी यूज होता है तो ये भी सही है। तो क्या वन होगा सही या डी होगा सही, फोर होगा सही। तो इस तरह से आपको दिमाग लगाने पड़ते हैं। कंपटीशन में क्या होता है कि अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप क्या करते हो कि जल्दी से ये फर्स्ट नंबर आंसर सही है तो आप टिक करके आगे बढ़ जाते हो, लेकिन ऐसा नहीं है, कॉम्पिटिटिव बढ़ने पड़ेंगे आपको, क्योंकि आज के ज़माने में आपसे आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि दिमाग लगाते हैं, तो इसलिए आपको भी दिमाग लगाना ही पड़ेंगे। तो I hope कि आपको मैंने बेहतर समझाने का कोशिश किया हूँ। अगर समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लास्ट में मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि मैंने ये डिस्क्रिप्शन में मैं बहुत सारे वीडियो में मैं लिंक दे रखा हूँ, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक भी देख करके आप कोई भी वीडियो, जो भी वीडियो देखना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड मैं इसमें भी लिंक दे दूँगा, तो आप वहाँ से अनदर वीडियो भी आप देख सकते हैं। Thank you so much video देखने के लिए।